परिचय। दिन में धूप खिली देखकर मन खुश हो जाता है। अगर बहुत गर्मी हो तो बादल आने और बारिश होने से अच्छा लगता है। वर्ष की किसी अवधि में जलवायु कैसी रहती है, उसी पर हमारी फ़सलें निर्भर हैं। मौसम इतना महत्वपूर्ण है कि उसका अनुमान रोज़ाना टेलीविज़न, रेडियो और समाचार पत्रों में बताया जाता है। आइए मौसम और जलवायु के बारे में और जानें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। मौसम और जलवायु के बारे में बताना। मौसम की रिपोर्ट समझना। मौसम। आपने कभी देखा होगा कि सुबह धूप निकलने के बाद अचानक बादल घिर आते हैं और तेज बारिश होने लगती है, या तेज बारिश कुछ ही मिनटों में गायब हो जाती है और चमकती धूप निकल आती है। इसे ही मौसम बदलना कहते हैं। तापमान, आर्द्रता, वर्षा, पवन और अन्य कारकों को मौसम के तत्व कहते हैं। किसी जगह का मौसम इन्हीं कारकों पर निर्भर है। मौसम का संबंध हमारी पृथ्वी के वायुमंडल में होने वाले विभिन्न परिवर्तनों से है। मौसम बदलने का कारण। मौसम इतनी जटिल प्रक्रिया है कि यह बहुत थोड़े समय में अपना रूप बदल सकता है। आप जानते हैं कि मौसम बदलने का कारण क्या है? मौसम में सभी बदलाव सूरज लाता है। पृथ्वी की सतह द्वारा ऊर्जा सोखना और परावर्तित करना, महासागर और वायुमंडल किसी जगह का मौसम तय करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा पृथ्वी की कक्षा का विचलन, महाद्वीपीय बहाव और ग्रीन हाउस प्रभाव से भी मौसम में बदलाव होते हैं। मौसम की रिपोर्ट। राशेल अखबार में मौसम की रिपोर्ट पढ़ रहा है। आप भी मौसम की रिपोर्ट देखिए। रिपोर्ट में आप देख सकते हैं कि तारीख, महीना और दिन तालिका की पहली पंक्ति में है। दूसरी पंक्ति में उस दिन का मौसम बताया गया है। तीसरी पंक्ति में दिन का न्यूनतम और अधिकतम तापमान दिखाया गया है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान विशेष थर्मोमीटरों से रिकॉर्ड किया जाता है, जिन्हें अधिकतम और न्यूनतम थर्मामीटर कहते हैं। तालिका की चौथी पंक्ति में सापेक्ष आर्द्रता बताई गई है। आर्द्रता हाइग्रोमीटर से नापी जाती है। मौसम की रिपोर्ट में कभी-कभी वर्षा की मात्रा भी दी जाती है। वर्षा की मात्रा मापन का यंत्र वर्षा मापी यानी रेन गॉज कहलाता है।
जलवायु। आइए अब जानते हैं कि जलवायु और मौसम में क्या अंतर है। लंबे समय में, मान लीजिए 25 वर्ष में, मौसम का औसत रूप उस जगह की जलवायु कहलाता है। अगर किसी जगह का तापमान अधिकतर समय ऊँचा रहता है तो उसकी जलवायु गर्म कहलाती है। अगर ऊँचे तापमान के साथ बारिश भी बहुत अधिक होती है, हम कहते हैं कि उस जगह की जलवायु गर्म और नम है। जलवायु की स्थितियाँ रिकॉर्ड करने के लिए किसी एक जगह के लिए एक महीने के औसत तापमान की गणना दो चरणों में की जाती है। पहले उस महीने में दर्ज औसत तापमान की गणना की जाती है। उसके बाद कई वर्षों के उन औसत तापमानों का औसत निकाला जाता है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएँ। तापमान, आर्द्रता, वर्षा, पवन की गति आदि की दृष्टि से वायुमंडल की दिन प्रतिदिन की स्थिति को उस जगह का मौसम कहते हैं। लंबे समय, उदाहरण के लिए 25 वर्ष में किसी जगह का मौसम का औसत स्वरूप जलवायु कहलाता है।